एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं national fertilizer की। क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। तो NFL में आप देख रहे होगे आज एक सडन अपसर्ज देखने को मिला है। इवन आज पूरे ही fertilizer सेक्टर में एक अपमूव देखने को मिला है। यहाँ थोड़ी पहले वजह समझ लेते हैं कि ये अपमूव देखने को क्यों मिला है बजट के एक दिन पहले। यहाँ पर अगर आप आए तो NFL RCF fact share of fertilizer firm rally up to thirteen percent ahead of budget. अब कुछ तो है जस्ट डेफिनेटली बजट में जो ड्राइव कर रहा है पूरे fertilizer सेक्टर को। Share of fertilizer company were in demand a day ahead of the union budget as a hope of SOPs for the sector with the hike of NFL RCF fact to 13%. The key stakeholder from agri sector in the pre-budget consultation with the finance minister and put forward several proposals including rationalization of fertilizer subsidy and a hike in investment for agriculture research. तो डेफिनेटली यहाँ पे जो इन्वेस्टमेंट होने वाला है एग्रीकल्चर रिसर्च में उसके लिए भी और साथ ही साथ fertilizer की सब्सिडीज पे भी अपन को कुछ अच्छी खबर मिल सकती है। The expert from agriculture sector suggested that all agriculture related subsidy could be consolidated for transfer through DBT. They also recommend increase in retail price of urea which has remained unchanged since 2018. तो यहाँ पे कल अपन को काफ़ी कुछ चीज़ें हैं जो डेफिनेटली बजट में एक अच्छा अपन को मूव देखने को मिल सकता है। M J Khan, chairman of Indian Council of Food and Agriculture, stressed on the importance of the significant investment in research and development to drive the sector growth and enhance power, farmers' income. He advocated for a substantial increase in the uh, Indian Council of Agriculture Research budget up to 20,000 CR from 9500 CR. तो काफ़ी कुछ अपन को बजट में एलोकेट हो सकता है at least 20,000 CR for the fertilizer sector. तो यहाँ पे अपन को सब्सिडी में रियायत मिल सकती है और साथ ही साथ जो यूरिया में जो अपनी अभी तक एमएसपी नहीं बढ़ाई गई थी उसका भी अपन को इजाफा देखने को मिल सकता है। अब यहाँ पे क्या रहता है कि कल अगर चलता है स्टॉक तो क्या सिनेरियो रहेगा। ओवरऑल यहाँ पे ट्रेंड लाइन को बहुत फॉलो करके चल रहा है। यहाँ पे अपना कुछ एक सपोर्ट बना था, उसके बाद यही ट्रेंड लाइन ने यहाँ भी सपोर्ट दिखाया और जैसे ये सपोर्ट टूटा अपना अभी दो दिन पहले का, उसके बाद स्टॉक में एक फॉल बना था। फाइनली स्टॉक ने यहाँ से आज तेजी जरूर पकड़ी, but same as it is कोई बड़ी अपन को अच्छे टारगेट्स नहीं मिले बिकॉज ऑलरेडी इस जोन के पास पहले भी चार रेजिस्टेंस थे, सेम एज इट इज आज पांचवा रहा। 165 से प्रॉफिट बुकिंग हुई, 159 क्लोज हो गया। नेक्स्ट सेशन में क्या रहेगा वो समझ लेते हैं, बिकॉज जो बाउंस बैक रहा है आज वो 20 डे ईएमए का सपोर्ट लेके बाउंस होते हुए नजर आया यहाँ पे NFL. आरएसआई के अकॉर्डिंग गैप काफ़ी हो चुका है और डेफिनेटली अप ट्रेंड अगर आता है तो मूव बन सकता है और आरएसआई में डेली टीएफ पे काफ़ी गैप है। वन आर टीएफ के अकॉर्डिंग देखें तो यहाँ पे भी काफ़ी गैप है। तो ओवरऑल एक अच्छा, अच्छा अगर मूव बनता है तो अपना fertilizer सेक्टर डेफिनेटली एक अच्छी रन दिखा सकता है कल। और मान लीजिए कल अगर 10% का मूव भी अपना NFL में देखने को मिलता है तो अपना स्टॉक यहाँ कहीं से जो एक अप मूव रहेगा वो डेफिनेटली यहाँ से 175 के साइकोलॉजिकल लेवल को तो टच करेगा ही करेगा। तो कल के लिए अगर कोई अच्छा टारगेट है ऊपर के लिए तो ये है।
175 के बाद next target will be in the line वो रहेगा अपना 187, 188 और ऐसे ऐसे करके 200 का साइकोलॉजिकल लेवल जो कि बड़ा हर्डल होगा। हालांकि यहाँ तक तो नहीं पहुँच पाएगा, बट अगर ये सस्टेन होते हैं तो फिर आने वाले कमिंग डेज में ये भी अपने लेवल देख सकते हैं। यहाँ पे बस जो दिक्कत है कि ये 162, 165 की रेजिस्टेंस क्लियर होती है तो एक सपोर्ट क्रिएट हो सकता है यहाँ पे और फिर स्टॉक यहीं से एक ऊपर की रैली सर्च कर देगा। तो ये कुछ अपनी फॉर्मेशन रहने वाली है ऊपर के लिए। अब स्टॉक में स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का है कि बाय एनी मीन्स अगर कुछ नहीं रहता है इतना अच्छा budget allocation for fertilizer sector तो क्या, तो स्टॉक में जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट अपना पुल बैक पे बनता है वो रहेगा 155 का, जो कि आता है ट्रेंड लाइन के करीब, और ट्रेंड लाइन यहाँ टूटती है तो फिर से वीकनेस एज इट इज जैसे देखने को अभी रिसेंटली मिली थी। नेक्स्ट सपोर्ट विल बी 150। तो ये कुछ दो अपने सपोर्ट रह सकते हैं, ये सारे एज ऑफ रेजिस्टेंस। तो आई होप यहाँ पे NFL मैंने बहुत अच्छे से क्लियर कर दिया। आरएसआई के अकॉर्डिंग काफ़ी गैप है, चल सकता है। वॉल्यूम स्पॉट आज अच्छा रहा, 65 मिलियन का वॉल्यूम यहाँ पे देखने को मिला है। डेफिनेटली कल अगर बजट में एलोकेशन अच्छा रहता है तो फर्टिलाइजर सेक्टर में एक अच्छा मूव अपन को देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे एक चीज़ और बता दूं, मैं लाइव सेशंस भी लेता हूँ मार्केट आवर में, सुबह 10 बजे से 1 बजे तक लाइव रहता हूँ मार्केट में। तो प्लीज़ अपनी QUERIES क्लियर करने के लिए लाइव सेशन में इंटरेक्ट हुआ करें, आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा और नॉलेज बहुत मिलेगी, जो कि कमेंट्स में इतने रिप्लाई मैं नहीं देता हूँ जो यूट्यूब के कमेंट आते हैं, इसी वजह से इंसिस्ट करता हूँ कि लाइव में ज्वाइन किया करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.